श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं विजेंद्र राज आपके लिए एक और नया प्रसंग लेके आया हूँ। बड़ा छोटा सा है, केवल दो मिनट का, लेकिन बड़ा प्यारा है कि Bhagwan kya karte hai. आप सभी जानते हैं श्री द्रौपदी जी का स्वयंवर हुआ था और श्री कृष्ण अर्जुन को कहते हैं कि हे पार्थ, तराजू पर पैर संभाल कर रखना, संतुलन बनाए रखना, लक्ष्य मछली की आंख पर ही केंद्रित हो, इस बात का विशेष ध्यान रखना। मछली की आंख में तीर मारना था, ये थी स्वयंवर की शर्त। तब अर्जुन कहता है कि हे प्रभु, बड़े कमाल की बात करते हो, सब कुछ तो मुझसे करवा रहे हो, सब कुछ मुझे करना है, तो आपका क्या रोल, आप क्या करोगे? अरे आप तो सर्वसमर्थ हैं, सब कुछ कर सकते हैं, तो आपको करना चाहिए, और आप मुझसे कह रहे हो संतुलन बनाए रखना, ये करना वो करना, आप क्या करोगे? तब कृष्ण हंसते हुए कहते हैं, हे पार्थ, जो तुझसे नहीं होगा वो मैं करूंगा। अब अर्जुन सोचने लगा, प्रभु ऐसा क्या है जो मैं नहीं कर सकता? तब कृष्ण मुस्कुराए हैं और कहते हैं, जिस अस्थिर, विचलित और हिलते हुए पानी में तुम मछली की आंख का निशाना साधोगे, उस विचलित पानी को मैं स्थिर रखूंगा। देख लीजिए, क्योंकि पानी में देखकर मछली की आंख में तीर मारना था, पानी हिलता रहेगा तो मछली दिखाई नहीं देगी। कृष्ण कहते हैं तू तेरी बारी आने दे, तू मेरा सखा है, तेरे लिए मैं इतना करूंगा कि उस पानी को हिलने नहीं दूंगा, स्थिर कर दूंगा। तो कहने का मतलब जानते हो क्या है कि आप कितने ही निपुण क्यों ना हो, आप कितने ही दिमाग वाले क्यों ना हो, आप कितने ही महान और विवेकपूर्ण क्यों ना हो, लेकिन आप खुद हर एक परिस्थिति पर पूरा नियंत्रण नहीं रख सकते हैं। आप सिर्फ अपने प्रयास कर सकते हैं, लेकिन उसकी भी एक सीमा है, और जो उस सीमा से आगे की बागडोर संभालता है उसी का नाम ईश्वर है। कहने का मतलब पता है क्या है कि जो सब कुछ करने में सक्षम है वो ईश्वर है। हम जीव हैं, हमारी लिमिटेशंस हैं, और वो लिमिट से परे हैं, वो ईश्वर हैं। तो प्यारा सा प्रसंग, हम कहते हैं ना भगवान आप क्या करोगे, आप क्या करोगे। देखो, कर्म तो हमें ही करना पड़ेगा, वो करवाएगा, लेकिन परिस्थितियों को वो ऐसा बना देगा कि हम कर्म करके उनमें से निकल जाएंगे और हमें पता भी नहीं चलेगा। तो ये प्यारा सा प्रसंग पढ़ने को मिला, आपके लिए लेके आया। आगे भी कुछ कथा कहानियाँ किस्से प्रसंग लाता रहूँगा। आज के प्रसंग को यही विराम। आपको मेरा प्रणाम। जय श्री राम, जय जय श्री राधे।